आज हम सीखने वाले हैं कुछ बिल्कुल डिफरेंट, जिसके अंदर हम Photo preservation के साथ राखीज बनाने वाले हैं। Hi, this is Priya Gera and welcome to SD Academia. तो सबसे पहले शुरू करेंगे हम क्लिप बैंड एंड बेजल के साथ। यहाँ मैंने स्क्वायर बेजल चूज़ किया है Bhaiya Rakhi के लिए and heart clip band choose करा है Bhabhi Rakhi के लिए। सो, आप जो पिक्चर्स देख रहे हैं, इन पिक्चर्स को मैंने सिंपल प्रिंट आउट शीट के ऊपर प्रिंट करवाया है। फेविकॉल मैंने साइड पर ले लिया है। सबसे पहले हमें फेविकॉल के साथ पेस्टिंग करना होगा और जो आप एक शीट देख पा रहे हैं फोटो के around, that is basically lamination sheet. आप इसे सिंपल प्रिंट आउट शीट पर अपनी डिज़ायरेबल फ़ोटो को प्रिंट करवा कर लैमिनेट करवा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर स्क्वायर बेजल के ऊपर फेविकॉल लगाकर अपनी जो पिक्चर मैंने यहाँ पे चूज़ करी उसके ऊपर पेस्ट कर दिया। फेविकॉल कितना टाइम लेगा? टेन टू फिफ्टीन मिनट्स लेगा प्रॉपरली ड्राई होने के लिए। इससे क्या होगा कि हमने नीचे का बेस सिक्योर कर दिया जहाँ से इपॉक्सी लीकेज नहीं देगा। अब सिमिलर वे में जो हमारा क्लिप बैंड है, बेसिकली जो उसका जो साइड वेरिएशन है वो बहुत ज़्यादा स्टिफ होता है, तो इसलिए हमें इसे पर्टिकुलर और बहुत ही स्टैंडर्डाइज पोजीशन पर सेट करना है जिससे ये अनबैलेंस ना हो। तो सबसे पहले यहाँ पर भी हमने वाइट ग्लू यानी कि फेविकॉल का इस्तेमाल किया, टूथपिक की हेल्प के साथ हमने फेविकॉल लगाया और अब हम इसे फ़ोटो के ऊपर पेस्ट कर देंगे। मेक श्योर करिएगा कि आप जो भी लेमिनेशन इसके ऊपर करवाएं, लेमिनेशन बिल्कुल थिन होना चाहिए, बेंडेबल होना चाहिए। लेमिनेशन शीट भी अलग-अलग तरह की आती हैं, ठीक है, तो आप एक अच्छी लेमिनेशन शीट का ही इस्तेमाल करें। इसी के साथ ये करने के बाद अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा वो आपको बताने जा रही हूँ। मेरे पास यहाँ पर यूवी Resin है और यूवी मशीन है। तो सबसे पहले जैसे ही फेविकॉल आपका प्रॉपरली ड्राई हो जाएगा, आपको एक थिन लेयर इसके अंदर पोरिंग करनी है। हम यहाँ पर कास्टिंग कर रहे हैं एक बहुत ही छोटे सरफेस पर, ठीक है, बट बहुत ही अच्छी और पतली लेयर्स में, ठीक है। तो एक एक कर कर हमने पहले यूवी Resin जो है वो लेकर एक पतला सा कोट कर लिया, सो that जो फेविकॉल के साथ हमने जोड़ लगाया वो थोड़ा और स्ट्रॉन्ग हो जाए। फिर इसे हम क्या करेंगे, यूवी मशीन के साथ ही हम इसे सूखने देंगे। हर लेयर करने के बाद आपको मशीन के साथ इसे प्रॉपरली अच्छे तरीके से सुखाना है, सो that आप वन बाय वन काम कर सके। देखिए ये मैं बिल्कुल फोर्थ लेयर को यहाँ पर ड्राई कर रही हूँ। जैसे मैंने एक लेयर लगाया फिर ड्राई किया, फिर एक लेयर लगाया फिर ड्राई करा। कितना टाइम लगेगा ड्राई होने में? Up to five to six minute इसे लगेगा प्रॉपरली ड्राई होने के लिए। जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाए, आपकी फोर लेयर्स कंप्लीट हो जाएं, आप इसकी अच्छे से सीजर के साथ बहुत सिंपल तरीके से कटिंग कर ले। उसके बाद यहाँ पर अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग आप जो है थ्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं, because you can see the background of the picture is blue in colour. तो मैंने यहाँ पर जो थ्रेड का कलर लिया थोड़ा सी ग्रीन लिया है। इससे क्या होगा, जो हमारा बॉय राखी होगा, भैया के लिए राखी होगा, वो थोड़ा सा मैनली लगेगा, है ना, और उनको वेयर करते हुए भी उनको पसंद आएगा। प्लस क्योंकि यहाँ पर जो बेजल और क्लिप बैंड का कलर गोल्डन कलर का है, तो मैंने थ्रेड्स एंड अदर एसेसरीज भी गोल्डन कलर में ही ली है।
अब थ्रेड को अच्छे से पहले हम सिंगल नॉटिंग देंगे, एक सिंगल नॉट को टाइटन अप कर देंगे। दोनों ही साइड पर हमारे पास अटैचर्स हैं जिसके साथ नॉटिंग करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जो भी मटेरियल मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये मटेरियल है from W W W dot S D fine arts dot com और अब वहाँ से राखी के साथ साथ और भी कई सारा मटीरियल Resin ओरिएंटेड बाय कर सकते हैं। इसी के साथ अब हमने यहाँ पर सबसे पहले पर्ल डालना शुरू करा और नीचे की तरफ हमने ये देखिए गोल्डन हमने यहाँ पर एक और ऑर्नामेंट्स यहाँ पर इंसर्ट करे हैं। प्लस जो यहाँ पर आपका पर्ल का साइज़ होगा ना that is differ, okay, आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। आप two M M three M M ले सकते हैं, बट जो गोल्डन रिंग मैंने सेंटर में डाला एक स्टैंडर्डाइज साइज़ का होता है, तो आपको ये एक ही वही साइज़ जो है वो लेना पड़ेगा जो हम हर चीज़ पे यूज़ करते हैं Bracelet के अंदर स्पेसिफिकली। ठीक है जी। अब एक साइड पर मिनिमल सा काम करेंगे क्योंकि हम Bhaiya Rakhi बना रहे हैं। ये देखिए एक साइड आपकी कुछ इस तरीके से नज़र आएगी। अब दूसरी साइड भी मैंने सेम वे में बना दी है। ठीक है। अब इसके बाद हम अगले स्टेप की तरफ जाएंगे जो होगा इसके अंदर एक स्लाइट मॉडिफिकेशन करने का। मुझे ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं हैंगिंग चार्म्स, तो मैंने क्या करा कि Bhaiya Rakhi क्योंकि भैया के लिए बनाने वाले हैं, इसमें थोड़ा सा डिफरेंट ज़रूर करना चाहिए, बॉयज़ के पास ऑप्शंस भी काफ़ी कम रहते हैं। तो मैंने क्या करा, गणेशा चार्म को मैंने जंप रिंग के साथ अच्छे से अटैच कर दिया। ये देखिए इस तरीके से नज़र आएगा एंड बहुत ही डिफरेंट लुक है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अब जो हमारा क्लिप बैंड वाला Bhabhi Rakhi है इसको थोड़ा हम डेकोरेट करेंगे। इसके लिए हमने क्या लिया, यहाँ पर गोल्डन चेन्स का इस्तेमाल किया। लटकन, कलीराज, ये गर्ल्स के बीच में बहुत पॉपुलर है एंड मुझे लगता है कि ये तो आउट ऑफ ट्रेंड कभी नहीं जाने वाला, राइट। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, फोर अलग-अलग मैंने चेन्स के सेट यहाँ पे कट किए, कितना कितना सिक्स सिक्स सेंटीमीटर्स के, ठीक है। बिल्कुल भैया के उसमें जो मैंने गणेशा चार्म का इस्तेमाल किया था, बिल्कुल सेम गणेशा चार्म्स मैंने यहाँ पर ले लिया है। जंप रिंग ले लिया है अटैच करने के लिए। जंप रिंग आप एक स्टैंडर्डाइज साइज़ का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर जंप रिंग लिया that is two M M. तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक जंप रिंग अटैच किया नीचे की तरफ बैंगल वाली साइड पर। चेन इसके अंदर ही डाल दूंगी और टाइटन अप कर दूंगी, ठीक है। इससे क्या होगा कि जंप रिंग के कारण ना जो आपका लटकन है वो एडजस्टेबल रहेगा, आप उसको इधर उधर हाथ हिलाते हुए वो आराम से स्विंग करेगा। यूजुअली कुछ बैंगल्स में क्या होता है कि लटकन्स बड़े स्टिफ होते हैं, एक ही जगह चिपके रहते हैं जिनसे ग्रेस नहीं आ पाता, तो इनसे ग्रेस काफ़ी अच्छा आपका निकल कर आएगा, ठीक है। जो दूसरा वाला भी मैं सेम वेरिएशन में करूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से दूसरी चेन भी बहुत ही अच्छे से आसानी से हमने यहाँ पर टाइटन अप कर लिया है। आप यहाँ पे प्लायर का इस्तेमाल कर सकते हैं छोटी चीज़ों के लिए। मेरे नेल्स थोड़े बड़े हैं इसलिए मुझे प्लायर की ज़रूरत पड़ती है, बट अगर ऐसा है कि आप हाथ के साथ ही कंफर्टेबल हैं तो आप हाथों के साथ भी टाइटन अप कर सकते हैं। प्लायर का एक और मैं आपको यूसेज बता देती हूँ कि प्लायर ना कोई वजह नहीं छोड़ता दूसरी कि कहीं से भी चेन खिसक जाए, निकल जाए। आपने एट the and किसी भैया भाभी को, अपने you know सगे Bhaiya BHABHI को या फिर अपने नियर बाय रिलेटिव्स को या फिर अपने कस्टमर को डिलीवर करना है, वहाँ पे जाकर चेन का निकल जाना, चार्म्स का निकल जाना, it's not good at all. तो इसलिए मैं कभी भी डबल थॉट नहीं रखती और हमेशा चीज़ों को प्लायर के साथ अटेम्प्ट करती हूँ सो that वो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो कि वो कहीं पर भी किसी भी तरीके से बांधे जाएँ, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। ठीक है, तो अब मैंने यहाँ पर नीचे की तरफ जो चार्म्स है वो भी लगाने शुरू कर दिए। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, घुंघरूज अटैच कर सकते हो, शेल्स अटैच कर सकते हो, बटरफ्लाइज कर सकते हो, चक्रास कर सकते हो। ये सारा सामान आपको sdfinearts पर मिल जाएगा। और यही नहीं, हमारे पास ढेर सारे चार्म्स अवेलेबल हैं, गणेशा के अंदर डिज़ाइनिंग अवेलेबल है, तो जो भी आपको पसंद हो वो परचेज़ करिए। ठीक है, तो अब ये देखिए इस तरीके का इसका लुक आ गया है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और दूसरी राखी भी बिल्कुल सेम इसी तरीके से बनकर आई है। आप अगर चाहें तो इसके ऊपर two is to one resin के साथ टॉप कोट भी कर सकते हैं इसे और ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड ड्यूरेबल बनाने के लिए। सो ये है हमारी Bhaiya BHABHI rakhi का final look. I hope you have enjoyed. Bye.